पर्ट्राक्शन कैसे काम करते हैं? कि आपका जीवेन एक कास तरह से हो, आप पॉस्टिव जिगनल भेज रहे हैं, ये बहुत बढ़िया है पर… किस को? ब्रहमान को, इस ब्रहमान को. किस दिशा में? उपर या नीचे? यही तो मैं पूछ रही हूँ, लॉफ अट्राक्शन कैसे काम करता है? लॉफ अट्राक्शन हमेशा दो ऑपोसिट चीजों के बीच में होता है। हाँ? चाहे दो चुम्बक हों या फिर दो opposites त्री पुरुष हों या किसी भी तरह से Law of Attraction हमेशा opposites के बीच होता है, है कि नहीं? उत्तरी धुरूफ से लेकर दक्षणी धुरूफ तक, इस से लेकर उस तक, ये उसी तरह काम करता है जी और फिर कैसे? क्यों ये कहा जाता है कि आप अपनी नियती तै कर सकते हैं? आप कर सकती हैं, आप अपनी नियती तै कर सकती हैं, आपको करनी ही चाहिए, इंसान होने का यही मतलब है जी देखिए अगर आप यहाँ इस धर्ती पर किसी और प्राणी के रूप में आई होती हैं उनके मजबूरी से बंधे चक्र होते हैं वो उनमें ही जीते हैं उनके लिए यह ठीक है क्योंकि वो बस उतना ही कर सकते हैं असल में अगर आप अपनी जिंदगी को देखें तो आप उनसे कुछ बहुत अलग नहीं कर रहे हैं जो दूसरे प्राणी कर रहे हैं वो पैदा होते हैं, आप पैदा होते हैं वो बड़े होते हैं, आप होते हैं वो बच्चे पैदा करते हैं, आप भी करते हैं वो मर जाते हैं, आप मर जाते हैं कुछ भी बहुत अलग नहीं, पर इन ही सिंपल चीजों को हम जागरूकता से कर सकते हैं, इनसान होने का यही एक महत्वपून्गुण है, जिस पल आप इसे, मान लीजे, आप अपने हाथ का उपयोग जागरूकता से करती हैं, अब यह हाथ वही करेगा जो आप चाहती हैं, ह अब आपके विचार वही करेंगे, जैसा आप चाहती हैं, अगर आपके विचार वो कर रहे होते जो आप चाहती हैं, तो आप खुद को कैसे रखती हैं, आनंद में या दुख में? आनंद में? आनंद में. जी. अगर आप आनंद में हैं, तब क्या आप खुशी की तलाश में जाएंगी? तो ये सब चीजें जो लोग सोचते हैं कि उनकी जिन्दगी की सबसे महान चीजें हैं, शांत रहना, खुश रहना, वगरा, बकवास, आपके लिए कोई माइने नहीं क्योंकि आप आनंद में हैं, पर आप उनसे ऐसा कह नहीं सकते, उन्हें बेज़त्ती महसूस होगी. आपको उनसे… आपको थोड़ा सूर में बोलना होगा. पर वास्तव में, अगर आपके विचार और भावनाएं, आपसे निर्देश ले रहे होते, तब आप खुद को सब आपसे उचे सतर की सुखत स्थिती में रखते, चाहे वो जो भी होती, है ना? बिल्कुल. हाँ, अगर ऐसा हो जाए, तो आपकी पूरी जीवन प्रक्रिया एक सहज स्थिती में आ जाएगी, पूरी तरह से सहज. अभी क्योंकि आप एक घात लगाएवे टाइगर की तरह है आपको हमेशा कुछ नगुट चाहिए होता है, यहाँ लेने के लिए कुछ नगी है, अगर आप बस यहाँ बैठें, तो आपका जीवन पूर्ण है. अब यह सहजता में है, पूरी सहजता में, जब यह इतना सहज हो जाता है, तब यह ग्रहन शील बनता है. अब किसी एक प अब आप ऐसे जीवन के साथ क्या करेंगे? स्वाभाविक है कि आप कुछ ऐसा खोजना चाहेंगी जिसका अभी आपको बोध नहीं है. इस तरह से आध्यात्मिक प्रक्रिया शुरू होती है. इस तरह से आप अपने जीवन की बागडोर संभालते हैं. अब आपने कुछ चाह पर फोकस करते हैं, जो नहीं हुई है. अगर आप सही से इसका अंकलन करें, तो एक ठीक ठाक सेटल समाज में, वो जो चाहते हैं, उसका 90 प्रतिशत पूरा हो जाता है. ये बाकी का 10 प्रतिशत है, जिसकी वो शिकायत कर रहे हैं. हाँ? हलो? कैसा नहीं है? आपके बहुत हग तक, आप अपने नियती को वैसे भी तैक कर रहे हैं, थोड़ा सा गडबढ हो रहा है, पर वो थोड़ा भी आपको परिशान कर सकता है. मान लीजे, आपको 100 किलोमेटर गाड़ी चलानी है, 90 किलोमेटर आप सही से गए, जहां आप जाना चाहते थे, 91 किलोमेटर में आपका एक्सिडेंट हो गया, अभी भी ये ठीक नहीं हुआ, है ना? जी. तो इसलिए वो शिकायत कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि वो बिनावजय शिकायत कर रहे हैं, क्योंकि 90 किलोमेटर तक सब कुछ सही हुआ, बस पहुचने से ठीक पहले एक्सिडेंट हो गया तो वो अभी उससे दुखी हैं, अभी ऐसा इसलिए है, क्योंकि हमारे चार और परिस्थितियां होती हैं, हर एक परिस्थिती कभी भी बिलकुल हमारे हिजाब से नहीं होगी, क्योंकि वो परिस्थिती बस मेरे बारे में नहीं हैं, उसमें कई सारे लोग शामिल हैं, कई सा आनंद में हूँ अगर आपको गोल्फ खेलने को मिल रहा है खेलने को अगर ना भी मिले तो भी तो अगर मैं इसकी बात कर रही हूँ तो जब तक चीजें आपके हिसाब से हो रही है और आप अपने रास्ते पर है और आप आनंद में है ना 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 मैं यह नहीं कह रहा कि जब अगर आप आनन्द में हैं, तो फर्क नहीं पढ़ता कि चीजें किस तरह से होती हैं, वो जिस तरह भी हो, आप तब भी आनन्द में हैं देखिए असल में ये ऐसा है कि दुनिया ने घोडे के आगे गाड़ी लगा रखी है आप मुझे बताईए क्या अपने आपको संभालना आसान है या इन सारे लोगों को संभालना आसान है अपने आपको संभालना कठिन है मेरा मतलब है अच्छा आप इन सब लोगों को संभाल सकती है कोशिश कीजी नहीं मैं ये इसी लिए कह रही हूँ क्योंकि लोगों को ये समझ में नहीं आता कि उन्हें अपने आपको समभालना है और वो समाच को और समुदाय को और लोगों को बदले की कोशिश कर रहे हैं अभी आप यहाँ बैठी हुई है क्या अपने आपको समभालना आसान है या फिर इन सभी लोगों को अपने आपको तो पहले आपको वो करना चाहिए न जो सिंपल है और आसान है अगर आप अपने आपको संभाल लें तो फिर हम देखेंगे कि हमें इन सभी लोगों से कित्मा सहयोग मिलता है अभी जब आप कहती हैं कि आप खुशी की तलाश में हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आप चाहती हैं कि ये सब आपके हिसाब से काम करें जब हम कहते हैं अगर ये हो जाए तब मैं खुश रहूंगी अगर वो हो जाए तब मैं खुश रहूंगी तो उसका क्या मतलब हुआ कि दुनिया को, इस ब्रह्मांड को आपके हिसाब से चलना चाहिए। वो नहीं हुआ मतलब क्या, लोगों को आपके एक्टिंग पसंद नहीं आई, यह सेलेक्टर्स को आपका क्रिकेट पसंद नहीं आया, ऐसा कोछ हुआ। तो आप जो चाहती हैं वो नहीं हुआ, क्या आप तब भी यहाँ आनन्द में बैठ सकती हैं, यह एक सवाल है। जादतर लोग नहीं कर पाते हैं। किसी तरह से आपके सिनमा द्वारा या जैसे भी आप किसी तरह से उनके मन को संभालने की कुशिश कर रही हैं और वो कर रही हैं जो उन्हें पसंद आता हैं। और इसलिए यह काम कर रहा है हैं ना, नहीं तो यह काम नहीं करेगा। सही, तो क्या आसान है, इसे संभालना या उन्हें संभालना, इसे, अगर आप इसे संभाल लें, अब आप खुशी की तलाश में नहीं है, आपको किसी चीज का तनाव नहीं है, कोई भी, कोई तलवार आपके सेर्पर नहीं लटक रही, आप हर चीज पूरी तरह से शामिल होकर करेंगी, क्योंकि आपको परवा नहीं है कि क्या होगा चाहे जो भी हो जाए, आप तब भी ठीक है, इतना आप जानती है अब स्वाभाविक रूप से आप हर चीज बहतरीन ढंग से करेंगे क्योंकि आप आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं है, क्योंकि आप आपका कोई निजी स्वार्थ नहीं रह गया है जो भी करना जरूरी है आप करेंगी, बड़ी सहचता से तो जो काम किसी को एक बड़े सरकस और करतब की तरह लगता है उसे आप खुशी से खेल-खेल में करेंगी सही, तो आप इस चीज को पूरी तरह से खारिश कर रहे हैं कि लॉफ अट्राक्शन नहीं होता, इस तरह की कोई चीज नहीं होती होती है, मुझे यकीन है, बहुत से लोग आपकी तरह अट्राक्टेड है नहीं, वो वाला लॉफ अट्राक्शन नहीं, ये कि ब्रह्मान आपको वो दे जो आप चाहते हैं पर खैर नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, ब्रह्मान कहा है? हम इस ब्रह्मान का ही एक हिस्सा है जब आदियोगी से उन साथ साधूों ने पूछा, जिने आज सब तरिशी कहा जाता है, उन्होंने पूछा ब्रह्मान कहां से शुरू होता है, कहां खत्म होता है, कितना विशाल है, ये क्या है तो आदियोगी हसे और बुले, मैं तुम्हारे पूरे ब्रह्मांड को एक राई के दाने में पैक कर सकता हूँ ये बहुत जबर्दस पैकिंग हुई, है ना? हाँ, बिल्कुल ही जबर्दस तो, क्योंकि आप जिसे समय और स्थान समझते हैं, वो आपके मन की प्रकृती की वज़े से है जो वहाँ है, अगर आप अपने तारकिक मन की सीमाव से परे चले जाएं तब जो वहाँ है, वो यहाँ है, जो यहाँ है, वो वहाँ है, जो तब है, वो अब है, जो अब है, वो तब है सब कुछ, टाइम और स्पेस आपकी समझ में मिक्स हो जाता है तो जब ऐसा होता है, अब आप ब्रह्मान से बात नहीं करेंगी वो लोग जो अपने पडोसियों से बातचीत नहीं करते वो ब्रह्मान से बात करते हैं